आज की इस वीडियो में हम samochch jutai kise kahate हैं, क्लियर है, या किससे कहा जाता है, मतलब इसकी डेफिनेशन देखने वाले हैं, जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन दो नंबर में आ सकता है। क्लियर है, पूरा मैंने प्रिंटेड नोट से लिख लिया, बस आपको यहीं पर समझना, मैं इस तरह से आपको समझाऊंगा कि आपको यहीं पर समोच्च जुताई की जो परिभाषा है, क्लियर है, किससे कहा जाता है, वो याद होने लगेगा। तो यहीं पर ध्यान रखना सभी विद्यार्थी, समोच्च जुताई मैंने हेडिंग डाल ली है, तो क्या है, ढाल वाली भूमि पर समुच्च रेखाएं के समांतर हल चलाने से ढाल के साथ साथ जल बहाव की गति घटती है। क्या है, जब ढाल वाली भूमि मतलब ढालू आपने देखा होगा, घाटी ये एक साइड घाटी उठती है, एक साइड नीचे, मतलब ढालू है। क्लियर है, तो ढाल वाली भूमि पर समुच्च रेखाएं के समांतर, मतलब जो भी ढालू रेखा, जो भी ढालू भूमि रखी है उसके क्या होता है, समुच्च रेखाएं के समांतर, मतलब उसके समांतर जो है क्या रहते हैं, हल चलाने से ढाल के साथ जल बहाव की गति बढ़ती है। मतलब क्या है, जो भी अपना हल चलाएंगे तो क्या होगा, उससे ढाल जो है ना, हल चलाने से ढाल के साथ जल बहाव की गति घटती है। मतलब जो बहाव रहेगा उसका हल चलाएंगे तो वो क्या रहेगा, जो ढालू था वो कम हो जाएगा, तो उसके साथ साथ जो जल है वो भी तो घटेगा, उसके बहाव की गति भी तो घटेगी। यही समोच्च जुताई कहलाएगी। मतलब समोच्च जुताई मतलब जोतना, हल जोतना। क्लियर है, तो यही तो है, ढाल वाली भूमि पर समुच्च रेखाओं के समांतर हल चलाने से क्या होगा, हल चलाने के साथ साथ जल का बहाव भी क्या होगा, कम होगा, क्योंकि ढालू फिर खत्म हो जाएगा। जैसे उस हल चलाएंगे हम तो बराबर जगह हो जाएगी, बराबर जगह रह जाएगी तो क्या होगा, जल का बहाव भी कम हो जाएगा। ऊंची नीची जगह में क्या रहता है, जल का बहाव अधिक ज़्यादा होता रहता है, परंतु बराबर जब जगह हो जाएगी ना तो जल का बहाव भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। इसे ही समोच्च जुताई कहते हैं। अब यहाँ पर देखिए किताबी तौर पर क्या लिखा हुआ है, ढाल वाली भूमि पर समुच्च रेखाएं के समांतर हल चलाने से ढाल के साथ जल का बहाव भी गति कम होती या घट जाती है, इसे ही समोच्च जुताई कहा जाता है। क्लियर है, ये सिंपल सा क्वेश्चन है, तो अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, एक दो बार और पढ़ोगे आप जिसमें अच्छे से ये आपको याद हो जाएगा। क्लियर, मिलते हैं इसका अगले वीडियो में, आज के लिए इतना ही।